तो बच्चों, अभी इस वीडियो में बिल्कुल आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप इस संख्या का घनमूल कैसे ज्ञात करते हैं यह सीखेंगे। घनमूल को कैसे लिखते हैं वो समझते हैं। देखिए, अंडरूट किसका सात चार जीरो आठ आठ का, और यहाँ तीन लिखने से आपका यह घनमूल बन जाएगा। यहाँ पर हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड यानी अभाज्य गुणनखंड विधि काम में लेने वाले हैं। इस विधि में करना क्या है, दी गई संख्या के हमें गुणनखंड करने हैं। प्राइम नंबर से डिवाइड करेंगे। प्राइम नंबर कौन से होते हैं, दो तीन पाँच सात। सर्वप्रथम दो का भाग दिया तो यहाँ भाग गया आपका कितना, तीन बार सात दो चौदह, जीरो बार चार बार और चार बार। फिर इसमें दो का भाग जा रहा है क्या, यस एक बार और आठ दो सोलह, पाँच दो दस, दो बार दो बार। फिर इसमें दो का भाग जा रहा है यस नौ दो अठारह, दो दो चार, छः दो बारह और एक बार। अब इसमें आपका दो का भाग नहीं जा रहा है आगे, प्राइम नंबर में तीन का चेक किया, तीन का भाग जा रहा है यस। मैं हूं सुरेंद्र खिलेरी, अन्य वीडियो देखने के लिए YouTube पर सुरेंद्र खिलेरी सर्च करें। भाग गया तीन बार, फिर भाग गया जीरो बार, फिर आठ बार और सात बार। फिर तीन का भाग जा रहा है यस कितना, एक बार, जीरो बार, दो बार और नौ बार। फिर तीन का भाग जा रहा है क्या, यस कितना, तीन तिरी नौ, चार तिरी बारह, तीन तिरी नौ। अब इसमें आपका तीन का भाग नहीं जा रहा है, पाँच का नहीं जा रहा है, सात का चेक किया, सात का जा रहा है क्या, यस आ, सात चौक अट्ठाईस और सात नौ तिरसठ। फिर इसमें सात का भाग जा रहा है कितना, सात बार। फिर सात में सात का भाग आपका एक बार। तो यहाँ पे इसके गुणनखंड के आगे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। दो कितनी बार है आपका, तीन बार है, तीन भी कितनी बार है, तीन बार है, सात कितनी बार है, तीन बार है। ठीक है, हमें क्या चाहिए इसका घनमूल। करना क्या है, बिल्कुल सिंपल है। तीन समान संख्या का जोड़ा एक बार यहाँ, तीन समान संख्या का जोड़ा एक बार यहाँ, तीन समान संख्या का जोड़ा एक बार यहाँ लिखना है। अब इसका हमने गुणा किया, कितना आ गया, बयालीस। तो इस प्रकार से यहाँ पर इस संख्या का हमें आसानी से घनमूल मिल जाता है।